Hello everyone and welcome back to my channel Rupslife. तो जी इससे पहले हम लोग जितने भी फ्लैट्स में रहे हैं हर जगह पे मुझे हमेशा एक ही बालकनी मिलती थी जिसमें मैं अपना पूरा सेटअप करके रखती थी, वॉश एरिया का, यूटिलिटी एरिया का, सब कुछ। तो जब हम लोगों ने ये फ्लैट लिया तो मुझे इसे येस करने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि हमें यहाँ पर तीन तीन बालकनी मिल रही थी। तो उसमें से एक बालकनी को मैंने बनाया है अपना वॉश एरिया। तो चलिए आज मैं आपको उसका टूर कराती हूँ, तो चले।
तो ये जो बालकनी है ये मेरे बड़े बेटे के रूम के साथ अटैच्ड है। इसकी जो डायमेंशंस है वो है 11 फीट बाय 4 फीट। तो चलिए डोर बंद करके इसे पूरा मैं दिखाती हूँ आपको एक बार। तो ये है जी डोर का बैक साइड, और यहाँ से राइट की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी सी विंडो है जिससे बहुत ही अच्छी रोशनी अंदर जाती है और वेंटिलेशन भी बहुत ही अच्छा होता है। उसके आगे हमने यहाँ पर रखा है स्टेप्स, सीढ़ियाँ जो कि अक्सर घर में काम आती रहती हैं। और साथ ही में हमने यहाँ पर हमारी वॉशिंग मशीन जो है वो सेटअप की हुई है। मेरे पास जो है ये वॉशिंग मशीन फ्रंट लोड है IFB का, और इसे हमने जो पावर प्लग है यहाँ पर साइड पे दिया हुआ है। इसे इसके साथ ही यहाँ पर पीछे की तरफ दिया हुआ है इसका वाटर कनेक्शन। तो वॉशिंग मशीन के साथ जो है कनेक्शन देने के बाद में जो टैप है वो तो पूरा ब्लॉक हो गया था, तो इसलिए हमने यहाँ पर लगवाया साइड में एक एक्स्ट्रा टैप। वॉशिंग मशीन के जस्ट ऊपर मैंने यहाँ पे रखी हुई है एक बास्केट जिसके अंदर हमारे डर्टी क्लोथ्स रहते हैं धोने के लिए, और उसके साइड में यहाँ पर है हमारा सर्फ, लिक्विड सर्फ यूज़ करती हूँ तो मैं उसकी बॉटल जो है यहाँ साइड पे रखी हुई है। और इसके जस्ट ऊपर जो है हमने एक कैबिनेट बनवाया है जिसके अंदर और भी थोड़ा बहुत सामान पड़ा हुआ है। तो चलिए दिखा देती हूँ मैं इसमें भी क्या क्या रखा हुआ है। तो जी इसके अंदर जो है हमने रखे हुए हैं कुछ क्लिप्स पड़े हैं मेरे, जो हैंगर क्लिप्स का हैंगर होता है वो पड़ा हुआ है। साथ ही में यहाँ पर है उजाला आ, आला पड़ा हुआ है, आ, जो हमारा सैनिटाइज़र होता है क्लॉथ्स का वो, ऐसे ऐसा थोड़ा बहुत सामान पड़ा हुआ है। और इसी के साथ हमने यहाँ पर जो है वो ग्रिल भी लगाई हुई है जिसके हम ऊपर जो है हमने जो है यहाँ पर ऐसे शेड सा बनवाया हुआ है ताकि जो बारिश का पानी है वो अंदर की तरफ ना आए और वो जो वॉशिंग मशीन है उसे थोड़ी सी प्रोटेक्शन मिले। नहीं जब ये नहीं था शेड तो इससे पहले जो है ना डायरेक्ट वॉशिंग मशीन पे पानी आता था, तो इसीलिए इसे जो है हमने एक्स्ट्रा जो है ये बाद में लगवाया है। बिल्डर की तरफ से ये जो ग्रिल है ये प्रोवाइडेड नहीं थी, ये हमने खुद बनवाई है बाद में।
बालकनी की लेफ़्ट साइड में हमारा एक और बेडरूम है, जिसका जो एसी यूनिट है वो कुछ इस तरह से लगा हुआ है। इसके जो पाइपलाइंस है वो बाहर की तरफ आते हैं और इसका जो यूनिट है वो वॉल पे इस तरह से हैंग किया हुआ है। तो हमने जो अपनी जब बालकनी बनवाई थी तब हमने जो है इसमें एक छोटी सी विंडो बनवा ली थी ताकि हम इसे जो है इजीली ओपन कर सके, ताकि जो ये हमारा एसी का यूनिट यहाँ पर लगा हुआ है इसकी कभी सर्विस करनी हो, इसे कभी क्लीन करना हो तो कोई ज़्यादा परेशानी ना हो। तो ये इस तरह से जो है पूरा सेटअप जो हमने सेट किया है। तो ये जो हमारी ग्रिल है ये एंड तक इसी तरह से जाती है। तो ये पूरा जो है हमारी बालकनी कवर हो गई है। उसके अलावा यहाँ पर हमने लगाए हैं ये क्लॉथ हैंगर्स और कपड़े सुखाने के लिए ये पूरा मैकेनिज़्म है। ये टोटल एट रॉड्स हैं जो कि एट फीट की हैं, तो सारे कपड़े जो इजीली यहाँ सूख जाते हैं। उसके अलावा हमने यहाँ पर जो है ये टाइल्स भी लगवाई हैं, बिल्डर की तरफ से जो ये टाइल्स प्रोवाइड नहीं की गई थी। और ये ग्रेनाइट भी जो है ये भी हमने लगाया है। इवन ये जो नीचे का फ्लोर टाइल्स है वो भी बहुत गंदी थी, तो ये भी हमने जो है वो चेंज कराई है। ये जो हमारा ग्रेनाइट है ये पूरा से कंटिन्यू होते हुए हमने यहाँ से ये एल शेप में बनवाया है। थोड़ा सा मैंने इसे चौड़ा बनवाया था ताकि थोड़ा सामान रखना वो आसान हो जाए। तो डोर की बैक साइड में मैंने यहाँ पर क्लॉथ ड्राइंग रैक लगा रखा है जो कि मैं लाई थी आइकिया से। ये बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही अच्छा है। जब यूज़ नहीं करना होता है तो मैं वापस इसे यहीं पर लगा देती हूँ। तो इसे लगाने के लिए जो हैंगर यूज़ करती हूँ वो भी मैं आइकिया से लाई हूँ, तो ये वाला है। तो इसे जस्ट यहाँ से निकाल कर मैं यहाँ पर रख देती हूँ और कपड़े सुखा लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने रखा है एक बड़ा सा टब जिसमें मैंने रखे हैं मेरे आयरन के क्लोथ्स, क्योंकि आसपास में जो है काफ़ी कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, मिट्टी बहुत आती है, तो इसलिए मैं टब में रखती हूँ। बास्केट को जो मैंने निकाल दिया है। और यहाँ पर जो नीचे है ये एक मैंने बाल्टी रखी हुई है कपड़े धोकर निकाल के सुखाने के लिए। तो ये सारा सेटअप जो है ये कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने डार्क कलर के कपड़ों को अलग रखा है। अगर किसी कपड़े का रंग निकल रहा हो तो उसे अलग से वॉश करती हूँ। और इसी तरह से मैंने वाइट कलर के कपड़े जो है वो अलग से धोती हूँ और एंड में जो पगड़ी बांधते हैं ब्लैक कलर की उसे मैं अलग से धोती हूँ। तो इस तरह से मैंने सारे जो कपड़े हैं उन्हें चार हिस्सों में जो है वो डिवाइड कर दिया है। तो इस तरह से अगर हम कपड़ों को पूरा डिवाइड करके रखते हैं ना तो बहुत इजीली धुल जाते हैं और कपड़े जो है वो हमारे ख़राब नहीं होते हैं। तो सबसे पहले डार्क कलर के जो हम कपड़े धोती हूँ मैं, उसमें भी मैं इसे दो हिस्सों में डिवाइड करती हूँ। जैसे कि जो लंबे कपड़े होते हैं, हमारी पैंट्स, जीन पैंट्स होती हैं, टॉप्स होते हैं लंबे लंबे, तो सबसे पहले वो धोती हूँ ताकि उन्हें आगे की तरफ जो है वो हैंग किया जा सके। उसके बाद में छोटे कपड़े जो हैंगर पे सुखाने होते हैं या रैक के ऊपर डालने होते हैं वो धोती हूँ।
तो जी आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.